धर्मशाला की सेर नई दिल्ली 21 माई 2014 प्रियर मित्र राघवन तुम्हारा पत्र मिला आशा करता हूँ कि तुम्हारे घर में सब कुशर मंगल होंगे पिछले सब्दह हम हिमाचर प्रदेश के धर्मशाला नामक स्थान पर खूमने गए थे जानते हो धर्मशाला हिमाचर प्रदेश की एक संदर जगा है देश विदेशते हजारों सैलानी वहां घूमने आते हैं हम वहां तीन दिन रुके उन तीनों दिन हमने बड़े मजे किये मई के महीने में जहां दिल्ली में बहुत कर्मी पढ़ती है वहीं धर्मशाला का मौसम बहुत सुहावना होता है वहां पर हमारे पहले दिन की शुरुवात सुबह साथ बचे से हुई उस दिन हम धर्मशाला के गोतवाली बाजार में घूमे और अपने लिए तरह तरह की चीजें खरी दी फिर हम एक स्थानिय जीप पकड़कर धर्मशाला से कुछ उंचाई पर बने एक स्थान मैकलियोट गंज गए वहां चारों और विदेशी सैलानी दिखाई दे रहे थे ऐसा लगता था मानों किसी और ही देश में आ गए है वहां की सबसे प्रसिद्ध जगह दलाई लामा मंदिर है उस मंदिर में भगवान बुद्ध की एक बहुत बड़ी मूर्ती है वह बहुत संदर है अगले दिन हम भागशुनाथ नामक जगह पर गए वहां एक बहुत बड़ा जर्ना था जिसमें नहा कर बड़ा मज़ा आया जहां हम नहा रहे थे उसकी चारों और उचे उचे पहाड थे उसमें एक साथ हजारों लोग नहा रहे थे तीसरे और अंतिम दिन भी बड़ा मज़ा आया उस दिन हम धर्मशाला से काफी उचाई पर बनी एक चील देखने गए इसका नाम डल चील था इस चील का नाम तो डल चील था पर यह कश्मीर की डल चील नहीं है यह चील तो उससे बहुत छोटी है इसके जारों ओर उंचे उंचे पेड़ है यहाँ पर थोड़ी थोड़ी देर में बारिश होती रही इसलिए और मज़ा आया हमने जेल में नौकायन यानी बोदिंग किया फिर शाम को अपने होटल आ गए क्योंकि रात को ही हमारी वापसी की बस थी हम अगली चट्टियों में हिमाचल के दूसरे स्थान डलहौजी जाने की योजना बना रहे हैं अगली बार तुम भी साथ चलना मैं तुम्हें धर्मशाला की कुछ तस्वीरें भेज रहा हूँ उन्हें अवश्य देखना अपने माता पिता को मेरा प्रणाम कहना और समय समय पर पत्र लिखना तुम्हारा प्यारा मित्र चंद्रन